अखिल भारती मारवाडी महिला सम्मेलन ने मनाया योग दिवस भवानी मंडी 19 जून 2024 अखिल भारती मारवाडी महिला सम्मेलन शाखा भवानी मंडी द्वारा आज अंतराष्टी योग दिवस पूर में ही धूमधान से मनाया गया सम्मेलन की वरिष्ट मीडिया प्रभारी सुधाफलाट ने बताया कि स्थानिय महेश्वरी भवन में सम्मेलन के सदस्यो द्वारा महेश्वरी महिला मंडल के तत्वधान में योग डिवस मनाया गया इस अफसर पर सम्मेलन की अध्यक्षा श्री मति सुमन चतुरवेदी ने कारेकरम को संबोधित करते हुए कहा कि योग हमारे जीवन का अभिन अंग है और यह हमें शारीरिक और मानसिक रूफ से स्वस्थ रखने में मदद करता है उन्होंने कहा कि योग न केवल हमारे शरीर को मजबूत बनाता है बलकि हमें तनाव और चिंताओं से भी मुक्त रखता है कारेकरम में योग प्रशिक्षक श्री रवीश कुमार पाटिदार ने उपस्तित महिलाओं को विभिन योगासन का अभ्यास कराया उन्होंने बताया कि योगासन करने से रोग प्रतिरोधक शंता बढ़ती है और कई बिमारियों से बचाव होता है उन्होंने महिलाओं को नियमित रूप से योग करने के लिए प्रेरित किया कारेकरम में महिलाओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया तथा विभिन योगासन प्रदर्शन किया जिसमें मुख्य रूप से ताडासन, प्रिकोनासन, व्रिक्षासन, पदासन शामिल थे कारेकरम के अंत में अध्यक्षा द्वारा प्रशिक्षक श्री रवीष कुमार पाटिदार को माला एवं दुपट्टा पहना कर उनका सम्मान किया गया सभी सदस्यों को एनर्जी ड्रिंक पिलाया गया कारेकरम सम्मेलन की अध्यक्षता श्रीमती सुमन चतुरवेदी, सन्रक्षक, शोभा गुपता, सहस अचीव आशा काग्या, नीशा भराडिया, रीना आदिचय, चतुरवेदी, शशी खंडेलवाल, प्रेमलता खंडेलवाल, सपना खंडेलवाल, मोनिका बंसल, प्रतिभा पोरवाल, विनिता मंत्री, हेमलता जैन, राजेश बिरला, राधा गुपता, रीना शर्मा, राश्री जैस् लता, मुदडा, नीतू, काग्या, कवीता राठी, बीना राठी, सरोज, जाखेतिया, आदि ने हिस्सा लिया भवानी मंटी से न्यू समादाता किशोरतवर की ये खास रिपोर्ट